स्वागत है आप सभी का इस नए लेक्चर में। तो पिछले लेक्चर में हमने long wall short wall method explain की थी, तो उसी के ऊपर हम एग्जांपल देखेंगे। तो ये देखो, सिंपल सा प्लान लिया है, बहुत सिंपल प्लान लिया है। तो अब हम इसकी लेंथ निकालेंगे, इस प्लान की लेंथ निकालेंगे by using short wall long, long wall short wall method का यूज करके। तो मैं आपको प्लान एक्सप्लेन करता हूँ किस प्रकार से हम इस प्लान को रीड आउट करते हैं। तो ये देखो, आपने प्लान इस प्रकार से या इस या आपने क्वेश्चन पेपर को अगर इस प्रकार से पकड़ा है तो जो भी फर्स्ट डायमेंशन होती है, आप जिस प्रकार से प्लान को पकड़ते हो तो जो भी फर्स्ट जो भी लेंथ होती है या जो भी फर्स्ट यूनिट होता है वो हॉरिजॉन्टल होता है, हॉरिजॉन्टल होता है। और जो सेकेंड यूनिट होता है या सेकेंड डायमेंशन होती है वो होती है वर्टिकल। वो क्या होती है? वर्टिकल होती है। आपने प्लान किस प्रकार से पकड़ा है इस पर डिपेंड होता है। जो भी फर्स्ट वाली होती है वो होती है हॉरिजॉन्टल और जो भी सेकेंड वाली होती है वो होती है वर्टिकल डायमेंशन। समझ में आ गया? ऐसा नहीं है कि ये, ये बड़ी है, इससे भी ये बड़ी है तो ये हो जाएगी और ये छोटी है इसलिए ये ऊपर की हो जाएगी, ऐसा नहीं होता प्लान में। या मान लो यहाँ पर टू है, फोर नहीं है, यहाँ पर टू थाउजेंड यहाँ पर है, तो ये फर्स्ट वाली है इसलिए टू थाउजेंड यहाँ से यहाँ तक हो जाएगी और ये थ्री थाउजेंड है तो थ्री थाउजेंड ये वाली हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि प्लान में ये साइज बड़ी दिख रही है तो ये वाली थ्री होगी और ये कम है, ये कम दिखाई दे रही है तो ये टू होगी, ऐसा नहीं होता। अगर हमारी स्केल not to scale होगी तो जो भी फर्स्ट वाली होती है वो हॉरिजॉन्टल होती है और जो भी सेकंड वाली होती है वो वर्टिकल होती है। समझ में आ गई ये बात? अब सेकंड बात, जो भी डायमेंशन दिए होते हैं, जो भी रूम की साइज हमें प्रोवाइड की होती है, वो जो साइज होती है वो इन टू इन होती है। क्या होती है वो? इन टू इन होती है। या आप कारपेट नहीं, ऐसा नहीं बोल सकते, इन टू इन होती है वो साइज, आप ऐसा कह सकते हो। तो इन टू इन मीन्स ये देखो, इस ये जो वॉल है इसके यहां से, ये देखो यहां से यहाँ तक इन टू इन होती है और यहाँ से यहाँ तक इस प्रकार से इन टू इन डायमेंशन हमें प्रोवाइड की जाती है। समझ में आ गया? तो ये इस प्रकार से हमें एग्जाम में प्लान आता है और इसकी हमें क्वांटिटी निकालने के लिए कहा जाता है। तो क्वांटिटी निकालने के लिए हमें सबसे पहले इसकी लेंथ कैलकुलेट करनी पड़ती है, सेंटर टू सेंटर लेंथ। तो अब हम क्या करेंगे इसमें, ये देखो एक्स डायरेक्शन की वॉल हम लॉन्ग वॉल कंसिडर करेंगे और वाई डायरेक्शन की जो भी वॉल है वो हम शॉर्ट वॉल कंसिडर करेंगे। तो चलो देखते हैं हम। तो ये देखो इस प्रकार से यहाँ पर इसके डायमेंशन हमने प्रिपेयर की है। तो ये देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे सकता है। इस प्लान को मैं थोड़ा सा हाँ दिखाई दे। तो ये देखो वॉल की थिकनेस कितनी है, 230 mm वॉल की थिकनेस है और जो फर्स्ट डिजिट शो करता है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होता है। तो यहाँ से यहाँ तक 4000 है और उसके बाद 230 mm। तो हमारी स्टेप नंबर फर्स्ट क्या है, हम सेंटर लाइन प्लान प्रिपेयर करेंगे। इस प्रकार से centre to centre line prepare करेंगे। उसके बाद हम लेंथ निकालेंगे, सेंटर टू सेंटर लेंथ निकालेंगे। तो सेंटर टू सेंटर लेंथ क्या आ जाती है यहाँ पर, ये 4000, उसमें हम प्लस करेंगे 4000 प्लस ये यहाँ से यहाँ तक 230 बाई टू और यहाँ से यहाँ तक 230 बाई टू, तो टोटल कितना आ जाएगा 230। तो ये हो जाएगी सेंटर टू सेंटर लेंथ हो जाएगी, सेंटर टू सेंटर लेंथ हो जाएगी किसकी, लॉन्ग वॉल की। और उसमें हम क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस उसमें ऐड करेंगे, मीन्स उसमें अब हम फिर 230 ऐड करेंगे। समझ में आ गया? तो ये हो जाएगा 4460 mm हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर भी जो भी लॉन्ग वॉल होती है वो हम out to out, out to out या आउटर टू आउटर हम उसे मेजर करते हैं। तो ये देखो इन टू इन डायमेंशन हमें प्रोवाइड किया है, कितना 4000 है। उसमें हम क्या करेंगे, 230 इधर का 230 ऐड करेंगे और इधर का 230 हम उसमें ऐड करेंगे, तो हमें यहाँ पर लॉन्ग वॉल की लेंथ मिल जाती है 4460। अब रह चुकी क्या, शॉर्ट वॉल। तो शॉर्ट वॉल की लेंथ तो यहाँ पर ऑलरेडी दी है थ्री थ्री थाउजेंड। ये 3000 क्या होती है, यहाँ से यहाँ तक लेंथ होती है और हमें सिर्फ उतनी ही लेंथ चाहिए, तो इसलिए शॉर्ट वॉल की लेंथ यहाँ पर आ जाएगी 3000 mm। समझ में आ गई किस प्रकार से हम कैलकुलेट करते हैं।
समझ में आ गया? टोटल लेंथ हम किस प्रकार से कैलकुलेट करते हैं? लॉन्ग वॉल होगी तो हम इस वॉल की थिकनेस हम उसमें ऐड करेंगे और इसी भी वॉल की थिकनेस हम उसमें ऐड करेंगे। और शॉर्ट वॉल होगी तो हम क्या करेंगे? इन टू इन, यहाँ से यहाँ तक हम डिस्टेंस उसमें लेंगे। समझ में आ गया? तो चलो ये बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लिया था और बहुत आसान, मीन्स बहुत बहुत आसान एग्जाम्पल लिया था इस लेक्चर में। इससे अगले लेक्चर में हम नेक्स्ट लेक्चर में थोड़ा सा डिफिकल्ट, ये देखो प्लान से ही आपको पता चल जाता है, तो इस प्लान की हम लेंथ कैलकुलेट करेंगे by using long wall short wall method से। मैं आपको इस प्लान की किस प्रकार से लेंथ कैलकुलेट करते हैं ये आपको मैं नेक्स्ट लेक्चर में दिखा दूंगा एग्जाम्पल नंबर 2 में। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।